Hello friends, welcome to the desk. आज की हमारी स्टोरी का नाम है false friends let us down. इसका मतलब है बुरे दोस्त हमें नीचा दिखाते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। Once there lived a hare in a forest. यहाँ पर वंस का मतलब होता है एक बार, हेयर का मतलब होता है खरगोश। खरगोश को हम इंग्लिश में रैबिट भी कहते हैं। फॉरेस्ट का मतलब होता है जंगल। एक बार एक खरगोश जंगल में रहता था। He was a very good natured animal. Good nature मतलब अच्छे स्वभाव वाला। वह बहुत ही अच्छे स्वभाव का एनिमल था या प्राणी था। He helped every animal that came to him. यहाँ पर हेल्प का मतलब है मदद करना। He helped every animal that came to him. उसने हर उस प्राणी की मदद की जो भी उसके पास आया। All the animals praised him for his good nature. यहाँ पर प्रेज्ड का मतलब होता है प्रशंसा करना। सारे ही एनिमल उसकी प्रशंसा करते थे, उसके अच्छे नेचर की प्रशंसा करते थे। They often said to him. Often का मतलब होता है अक्सर। वे अक्सर उसे कहते, you are doing so much for us. तुम हमारे लिए बहुत कुछ कर रहे हो। Give us also a chance to do something for you. यहाँ पर चांस मतलब मौका देना। हमें भी तुम्हारे लिए कुछ करने के लिए मौका दो। वन डे, एक दिन, the hare was chased by hounds over a long distance. One day मतलब एक दिन, चेस्ट का मतलब होता है पीछा करना, हाउंड्स का मतलब होता है यहाँ पर जंगली कुत्ते या फिर शिकारी कुत्ते हम कह सकते हैं। ओवर अ लॉन्ग डिस्टेंस मतलब लंबे दूर तक। एक दिन जंगली कुत्तों ने खरगोश का बहुत दूर तक पीछा किया। गेटिंग टायर्ड, थक कर, the hare slipped inside a thicket. Slipped मतलब फिसलना, थिकेट मतलब झाड़ी। थक कर खरगोश फिसल जाता है और झाड़ी में, झाड़ी के अंदर चला जाता है। The hare thought of seeking help from his friends.
यहाँ पर थॉट का मतलब होता है सोचा, सोचना। ये थिंक का सेकेंड फॉर्म है थॉट। सिक मतलब मांगना, मदद के लिए मांगना। खरगोश ने अपने दोस्तों से मदद के लिए, खरगोश ने अपने दोस्तों से मदद मांगने का सोचा। सडनली, तुरंत ही, वन ऑफ हिज फ्रेंड्स, उसका एक दोस्त, द हॉर्स, घोड़ा, happened to pass by the thicket, तुरंत ही उसका एक दोस्त घोड़ा झाड़ी से गुजरा। The hare requested the horse for help. यहाँ पर रिक्वेस्टेड का मतलब है प्रार्थना करना। खरगोश ने अपने दोस्त घोड़े से प्रार्थना की। खरगोश ने अपने दोस्त घोड़े से मदद के लिए प्रार्थना की। सॉरी, मुझे माफ़ कर दो मिस्टर हेयर, श्रीमान खरगोश। I am in a great hurry. Great hurry का मतलब होता है बहुत ही जल्दबाजी में होना। I am in a great hurry, मैं बहुत ही जल्दबाजी में हूँ। सेड द हॉर्स, घोड़े ने कहा। And left the place immediately. यहाँ पर इमीडिएटली का मतलब होता है जल्द ही, तुरंत ही उसने जगह छोड़ दी। After some time, after some time का मतलब होता है थोड़ी देर बाद। Another friend of the hare passed that way. खरगोश का दूसरा दोस्त उस रास्ते से गुजरा। It was a hefty bull with sharp pointed horns. यह एक बैल था, यह एक धारदार सींग वाला बैल था। The hare requested the bull for help. खरगोश ने बैल से प्रार्थना की मदद के लिए। द बुल रिमार्क्ड, बैल ने टिप्पणी दी खरगोश को। I am sorry dear, I am sorry dear, मुझे माफ़ कर दो दोस्त। My friends are waiting for me in the pasture. Pasture मतलब चारागाह। मेरे दोस्त चारागाह में मेरा इंतज़ार कर रहे हैं। I am in a great hurry, मैं बहुत जल्दबाजी में हूँ, मैं बहुत जल्दी में हूँ। इंडीड का मतलब होता है वास्तव में। Then came a ram, the third friend of the hare. Then का मतलब होता है तब, रैम का मतलब होता है भेड़। शिप, शिप को रेम कहते हैं, मेल शिप को रैम कहते हैं। The third friend of the hare, खरगोश का तीसरा दोस्त। The hare asked him for help. खरगोश ने उसे मदद के लिए पूछा। यहाँ पर आस्क्ड का मतलब होता है पूछना। द रैम सेड, भेड़ ने कहा, मिस्टर हेयर, It will be beneath my dignity to fight the hounds. जंगली कुत्तों से फाइट करना, जंगली कुत्तों से लड़ना मेरी गरिमा के नीचे है। The hare realised that false friends don't help one in danger. Danger यहाँ पर रियलाइज्ड का मतलब होता है एहसास होना, डेंजर मतलब बुरे हालात में। खरगोश ने यह रियलाइज़ किया, यह एहसास किया कि बुरे दोस्त हमें बु-, बुरे वक्त में मदद नहीं कर सकते हैं, मदद नहीं करते हैं। सो, इसीलिए one must never depend on them. Depend मतलब निर्भर रहना। सो, इसीलिए किसी को भी किसी के ऊपर निर्भर नहीं रहना चाहिए। बाय नाउ, अब तक the hounds had come there. By now का मतलब होता है अब तक शिकारी कुत्ते जो हैं खरगोश तक पहुंच गए थे। They spotted the hare inside the thicket. Spotted का मतलब होता है देखना। उन्होंने खरगोश को झाड़ी के अंदर देख लिया था। ड्रैग्ड हिम आउट, उसे बाहर निकाला। And tore him to pieces in no time, और उसे टुकड़ों में बांट दिया। और उसे कुछ ही देर में, कुछ ही समय में टुकड़ों में बांट दिया। तो इस स्टोरी से हमें यह सीख मिलती है, fair weather, fair weather friends fall off in adversity, मतलब बुरे समय के दोस्त विपत्ति में गिर जाते हैं।